हे डियर स्टूडेंट, आप अगर बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं, आपका सब्जेक्ट हिस्ट्री है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे कि आपको पता होगा कि 4 फरवरी से आप लोगों का हिस्ट्री का एग्ज़ाम होना है। तो डियर स्टूडेंट, इसके लिए हम लोग 100 यानी टॉप यानी गैस क्वेश्चन लेकर के आए हैं। आप इन टॉप 100 गैस क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए, हो सकेगा तो आप लोग यानी नोट कर लीजिएगा या आपको अच्छे से रिवाइज़ कर लेना चाहिए 3 से 4 मरतबा, और आपको किसी भी प्रकार का यानी दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि पैटर्न जो आपका यानी चेंजेस कुछ भी नहीं हुआ है। पैटर्न को लेकर सेट कोड वगैरह जो भी था आपका यानी सारा सेम टू सेम हूबहू आपको इसी प्रकार का यानी प्रश्न पुस्तिका आपको देखने को मिलेंगे, जो अभी आप यानी आपके समक्ष आपके स्क्रीन पे है। ठीक है, तो किसी प्रकार का भी आपको यानी पैटर्न को लेकर भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पैटर्न 100 ऑब्जेक्टिव 30 आपका लघु उत्तर 8 जो आपका यानी क्या दीर्घ उत्तर प्रश्न रहेंगे। तो इसमें से आपको यानी 50 क्वेश्चन का ही आपको आंसर देना होता है। तो डियर स्टूडेंट, आज का क्लास आपके लिए बहुत ही स्पेशल और खास होने वाला है, तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग अपने अपने फ्रेंड्स के ग्रुप वगैरह में जहां भी है हर जगह आप लोग शेयर कर देंगे। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कितना क्वेश्चन आपको पहले से ऑलरेडी याद था। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं।
आपके स्क्रीन पे आ गया है, जैसे देख पा रहे हैं पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे कि आनंद मठ की रचना जो है की थी, यानी किसके द्वारा यानी आनंद मठ की रचना किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, ईश्वर चंद्र विद्यासागर या आपका यानी मधुसूदन यानी गुप्ता या आपका यानी बंकिम चंद्र चटर्जी। तो डियर स्टूडेंट आपको बताना आनंद मठ की रचना जो है किसने किया है, ये आप लोगों को डेफिनेटली यानी पता होना चाहिए, बिल्कुल आप सब बच्चों को पता होगा। इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा यानी बंकिम चंद्र चटर्जी, यानी बिल्कुल इसका आंसर आपका ऑप्शन डी बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएंगे। आपको समय ज्यादा नहीं देंगे, बस 3 से 4 सेकंड के अंदर आपको यानी आंसर देना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या कहलाता है कि उग्रवादियों के प्रमुख नेता नहीं थे, यानी उग्रवादियों के जो प्रमुख नेता कौन नहीं थे? तिलक नहीं थे, विपिन चंद्रपाल नहीं थे, लाला लाजपत राय थे नहीं थे, गोपाल कृष्ण गोखले नहीं थे। तो बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए और आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए। बिल्कुल आप सब बच्चों का समय समाप्त होता है। उग्रवादियों के प्रमुख नेता नहीं थे कौन, यानी गोपाल कृष्ण गोखले जो है नहीं थे। इसका आंसर आप लोगों का राइट आंसर हो जाएंगे। गोपाल कृष्ण गोखले यानी किसका थे? राजनीतिक गुरु, महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु थे, ये तो आप लोगों को बिल्कुल पता होगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिएगा, क्रांतिकारी भावना का प्रचार किस यानी समाचार पत्र ने नहीं किया था? तो बताइए क्रांतिकारी भावना का प्रचार किस समाचार पत्र ने नहीं किया था? पहला आपका युगांतर दिया हुआ, संध्या दिया हुआ, सदर या आपका यानी क्या हो जाएगा यानी कामनविल हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट इसका आंसर आप लोग को बताना है, क्रांतिकारी भावना का प्रचार जो है किस समाचार पत्र ने नहीं दिया था? तो बिल्कुल आपका समय समाप्त होता है। इसका आंसर आपका यानी कामन विल यानी ऑप्शन आपका बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे 4 number question, home rule league की स्थापना यानी किया था किसके द्वारा यानी होम रूल लीग का स्थापना किया गया था? तो बिल्कुल आप सब बच्चों को पता होगा कि होम रूल लीग का स्थापना कब हुआ था, यानी कमेंट करके आप लोग जरूर बताइए। श्रीमती एनी बेसेंट या आपका यानी बाल गंगाधर तिलक या आपका यानी एस सुब्रमण्यम अय्यर या आपका यानी उपयुक्त में से सभी। तो देखिए आपका जो है ना किसका यानी होम रूल लीग की स्थापना जो किया गया था यानी श्रीमती एनी बेसेंट भी था, बाल गंगाधर तिलक भी थे इसमें, और यानी क्या था एस यानी सुब्रमण्यम अय्यर। तो इसका आंसर आप लोगों का बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएंगे, यानी इनमें से सभी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी बच्चे आप लोग इनमें से सभी बताए हैं बिल्कुल आप सबका आंसर परफेक्ट है। क्वेश्चन देखिएगा 5 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे।
सामान्यतः लोक क्या हो जाएगा, लोकमान्य कहलाए जाने वाले नेता कौन थे, यानी लोकमान्य, ठीक है। तो बिल्कुल आपको पता है लोकमान्य तिलक नाम से आप लोगों को बिल्कुल पता होगा, बाल गंगाधर तिलक जो है, बाल गंगाधर तिलक को जो है लोकमान्य के नाम से जाने जाते थे। तो इसका आंसर आपका लोकमान्य यानी बाल गंगाधर तिलक को जो है लोकमान्य के नाम से यानी जाने जाते थे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर छह देखिएगा आपके स्क्रीन पे, उन्नीस सौ सात में कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बम्बई अधिवेशन में, कलकत्ता अधिवेशन में, गया अधिवेशन में, सूरत अधिवेशन में। तो बिल्कुल आपका समय समाप्त होता है। उन्नीस सौ सात में जो कांग्रेस का विभाजन हुआ था वो सूरत अधिवेशन में हुआ था, तो इसका आंसर आप लोग का सूरत अधिवेशन राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सात आपके स्क्रीन पे, मुजफ्फर मुजफ्फरपुर यानी बम कांड में फांसी की सजा यानी किसे दी गई थी? प्रफुल्ल चाकी को दिया गया था, खुदीराम बोस को दिया गया था, बटुकेश्वर दत्त को दिया गया था, अरविंद घोष को दिया गया था। तो डियर स्टूडेंट आप लोगों को बिल्कुल पता होगा खुदीराम बोस को जो है यानी यानी फांसी दिया गया था, तो इसका आंसर आप लोग का खुदीराम बोस राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे आठ नंबर क्वेश्चन, रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए चौदह चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो है ये कब किया गया था, ये तो आप लोगों को बिल्कुल पता होगा उन्नीस सौ उनसत्तर में किया गया था। लेकिन रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था, तो बिल्कुल आप सब बच्चों को पता होगा कि उन्नीस सौ उनचास में जो है रिजर्व बैंक की यानी क्या यानी राष्ट्रीयकरण हुआ था। तो इसका आंसर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। चौदह बैंकों का जो हुआ था उन्नीस सौ उनसत्तर में हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे नाइन नंबर क्वेश्चन, ठीक है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। देखिए imperial bank imperial bank of India की स्थापना जो है कब किया गया था, उन्नीस सौ बीस में, उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ छब्बीस। तो बिल्कुल आपका समय समाप्त होता है। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना उन्नीस सौ बीस में किया गया था, तो इसका आंसर आपका उन्नीस सौ बीस राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे दस number question, Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई थी? देखिए Tata and iron steel company की स्थापना जो आपको पता होगा उन्नीस सौ सात में किया गया था, यानी जिसको टिस्को कहा जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, यानी बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएंगे। और ये कहाँ पे है, झारखंड में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया गया था, यानी किसने कब किया था, उन्नीस सौ चालीस में किया गया था, उन्नीस सौ छत्तीस में, उन्नीस सौ छब्बीस में, उन्नीस सौ तीस में। तो यहाँ आपसे सवाल क्या पूछा गया, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन जो है ये कब किया गया था, बिल्कुल उन्नीस सौ छत्तीस में किया गया था। तो इसका आंसर आपका उन्नीस सौ छत्तीस राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह आपके स्क्रीन पे, बिहार कब अलग राज्य में अस्तित्व में आया था, यानी बिहार जो अलग यानी कब बना था ये आपको बताना है। तो ठीक है, यह बिहार जो अलग बना था एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह को अलग हुआ था, ये तो बिल्कुल आप लोगों को पता होगा। इसका आंसर आप लोगों का ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। बहुत ही बढ़िया, चलिए क्या लाजवाब आंसर आप लोगों का सभी बच्चों का। चलिए क्वेश्चन देखिएगा, बिहार से फिर झारखंड अलग हुआ था पंद्रह नवंबर दो हजार को, उड़ीसा अलग हुआ उन्नीस सौ छत्तीस को। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिएगा, भारतीय सिविल सेवा परीक्षा इंग्लैंड तथा भारत में एक साथ कब से आयोजित की जाने लगी, यानी भारतीय सिविल सेवा परीक्षा इंग्लैंड तथा भारत में जो है एक साथ कब से आने लगी, उन्नीस सौ बासठ से जो है एक साथ यानी होने लगा था। इसका आंसर आपका उन्नीस सौ बासठ राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए next question fourteen number question, Asiatic Asiatic society of मतलब बंगाल की स्थापना की गई थी कब? एशियाटिक सोसाइटी बंगाल की स्थापना जो है ये कब किया गया था? तो बिल्कुल आपको पता है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सत्रह सौ चौरासी को किया गया था, लेकिन यह सत्रह सौ चौरासी ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है, इसका आंसर आपका पचासी दिया हुआ है, तो बिल्कुल इसका आंसर आपको पचासी ही मानना पड़ेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, शिकागो सर्वधर्म सम्मेलन कब हुआ था? बताइए शिकागो सर्वधर्म सम्मेलन जो है ये कब हुआ था, ये आप लोगों को बताना है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन काफी वीवीआई क्वेश्चन है, तो बिल्कुल आप सब बच्चों का समय समाप्त होता है। शिकागो सर्वप्रथम सम्मेलन जो है कब हुआ था, ये आपका यानी अठारह सौ तिरानबे ईस्वी में हुआ था, तो इसका आंसर आपका अठारह सौ तिरानबे ईस्वी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, विधवा यानी पुण्य विवाह एक्ट कब पारित हुआ था? देखिए विधवा पुण्य विवाह एक्ट जो है कब पारित किया गया था, तो बिल्कुल आप सब बच्चों का समय समाप्त होता है, अठारह सौ छप्पन में यानी पारित किया गया था, तो इसका आंसर आपका अठारह सौ छप्पन यानी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिएगा आपके स्क्रीन पे, सती प्रथा उन्मूलन कानून किस वर्ष लागू हुआ था? देखिए सती प्रथा उन्मूलन कानून जो है किस वर्ष यानी लागू किया गया था, तो ये जो अठारह सौ उनसत्तर को लागू किया गया था, तो इसका आंसर आपका अठारह सौ उनसत्तर राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन आपके स्क्रीन पे, उन्नीस सौ सात में सूरत कांग्रेस अधिवेशन का अध्यक्ष यानी चुना गया था, यानी उन्नीस सौ सात के सूरत कांग्रेस अधिवेशन का अध्यक्ष जो चुना गया था यानी किसे चुना गया था? तो बिल्कुल यानी लाला लाजपत राय को, राम रास बिहारी घोष को, या आपका यानी मतलब क्या सुरेंद्र नाथ बनर्जी को, तो बिल्कुल रास बिहारी घोष को यानी ऑप्शन आप लोगों का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपके स्क्रीन पे, जलियांवाला बाग हत्याकांड यानी कब हुआ था? जल्दी बताइए जलियांवाला बाग हत्याकांड यानी जो है कब हुए थे? उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, उन्नीस सौ इक्कीस को हुआ था, उन्नीस सौ बाईस को या उन्नीस सौ सत्ताईस को? देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है कब हुआ था, यानी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, यानी बिल्कुल ये आप लोग को बिल्कुल पता होगा, यानी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जो है बिल्कुल इसका आंसर आपका परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को यानी हुआ था, इसका आंसर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number twenty, twenty number question क्या कहलाता है कि हिंदू महासभा की स्थापना यानी कब हुआ था? देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदू महासभा की स्थापना आप लोगों को बिल्कुल पता होगा उन्नीस सौ सात में, उन्नीस सौ नौ में, उन्नीस सौ ग्यारह में, उन्नीस सौ सत्रह में। तो देखिए हिंदू महासभा की स्थापना जो है उन्नीस सौ पंद्रह को हुआ है। कब हुआ है? उन्नीस सौ पंद्रह को है, लेकिन ऑप्शन में आपका दिया हुआ नहीं है उन्नीस सौ पंद्रह, तो उसका आसपास में जो है क्या है उन्नीस सौ सत्रह है, इसको मान सकते हैं। चलिए क्वेश्चन देखेंगे ट्वेंटी वन देखिएगा, स्वराज दल की स्थापना यानी कब हुआ था? तो जल्दी बताइए स्वराज दल की स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ ग्यारह को, उन्नीस सौ बीस को, या आगे देखिएगा उन्नीस सौ बाईस को या उन्नीस सौ तेईस को। देखिए जो आप उन्नीस सौ बत्तीस को, देखिए स्वराज दल का स्थापना आप लोगों को पता होगा उन्नीस सौ तेईस को जो है स्वराज दल का स्थापना हुआ है, ये तो आप लोगों को पता होगा, लेकिन यहाँ दिया हुआ नहीं, इसका आसपास में जो है उन्नीस सौ बाईस दिया हुआ है, तो इसको मान सकते हैं हम लोग। ठीक है, और उन्नीस सौ बाईस को जो ही चौरी चौरा कांड यानी स्थगित किया गया था। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे twenty two number question, Simon आयोग ने भारत की यात्रा की थी यानी कब किया था? साइमन आयोग जो भारत यानी कब आया था? तो बिल्कुल आप लोगों को पता होगा उन्नीस सौ बाईस में बिल्कुल भी नहीं, उन्नीस सौ चौबीस को भी नहीं, उन्नीस सौ छब्बीस को नहीं, उन्नीस सौ अट्ठाईस को जो आया था यानी कब आए थे? उन्नीस सौ अट्ठाईस को आए थे कौन, यानी साइमन कमीशन भारत कब आया था? उन्नीस सौ अट्ठाईस को। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर फाइव ट्वेंटी थ्री, चौरी चौरा कांड यानी कब हुआ था? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल आपको पता होगा। चौरी चौरा नामक स्थान पर जो है मतलब क्या है यानी हत्याकांड हुआ था, ये पांच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को या चार फरवरी उन्नीस सौ पांच फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को या चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को या बीस मार्च उन्नीस सौ बाईस को। तो डियर स्टूडेंट जल्दी बताइए इसका आंसर आप लोगों का क्या होगा या इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल आप सब बच्चों का पता होना चाहिए आप लोगों को क्या होगा इसका आंसर। तो बिल्कुल आप सब बच्चों को पता होगा कि उन्नीस सौ बाईस को हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बाईस को हुआ था, यानी चौरी चौरा कांड कब हुआ था? यानी उन्नीस सौ बाईस को हुआ था। ठीक है, उसका एग्जैक्ट डेट क्या है ये आप लोग को बताना, पांच फरवरी था या चार फरवरी था, जल्दी बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, त्रिपुरा, त्रिपुरी कांग्रेस अधिवेशन में उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस ने किसे पराजित किया था? तो बताइए, इसको बताना आपको यानी देखिए उन्नीस सौ उनचालीस में जो त्रिपुरा कांग्रेस अधिवेशन में जो अध्यक्ष बना था किसको हरा करके, वो यानी पट्टा पट्टा भी सीता सीतारमैया को जो है ये मतलब क्या यानी हरा कर बना था। तो इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएंगे। 25 देखिएगा आपके स्क्रीन पे 25 नंबर क्वेश्चन, फॉरवर्ड ब्लॉक उन्नीस सौ उनचालीस की स्थापना यानी किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। तो डियर आप लोगों को I hope पता होगा, बिल्कुल उन्नीस सौ उनचालीस में जो है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना है सुभाष चंद्र बोस ने किया था और उन्नीस सौ अड़तीस को जो है ये कांग्रेस का यानी क्या बना था, अध्यक्ष बना था, ये भी आप लोग को पता होगा। क्वेश्चन देखिएगा ट्वेंटी सिक्स, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के अनुसार प्रांतों में किस वर्ष यानी चुनाव हुए? उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के अनुसार प्रांतों में यानी किस वर्ष यानी चुनाव हुआ था? उन्नीस सौ पैंतीस में, उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ उनचालीस में, उन्नीस सौ पैंतालीस में। तो बिल्कुल आप लोगों का समय समाप्त होता है उन्नीस सौ सैंतीस में, तो इसका आंसर आपका उन्नीस सौ सैंतीस राइट आंसर हो जाएंगे। सत्ताईस देखिएगा, कांग्रेस मंत्रिमंडल ने किस वर्ष यानी त्याग पत्र दिया था? उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ अड़तीस में, उन्नीस सौ उनचालीस में, उन्नीस सौ चालीस में। देखिए कांग्रेस के मंत्रिमंडल ने जो है किस वर्ष यानी त्याग पत्र दिया था? तो उन्नीस सौ उनचालीस को जो है ये त्याग पत्र दिया था, तो इसका आंसर आपको उन्नीस सौ उनचालीस राइट आंसर हो जाएंगे। अट्ठाईस देखिएगा, गांधी इरविन समझौता यानी कब हुआ था? बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो सो डेफिनेटली आपको पता होगा गांधी इरविन समझौता जो है ये कब हुआ था? उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था। कब हुआ था? यानी उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था और उन्नीस सौ इकतीस को दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था और प्रथम गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस को हुआ था, द्वितीय उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ था। ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। क्वेश्चन देखेंगे ट्वेंटी नाइन, चौदह नंबर किसका जन्म दिवस है? देखिए हम लोग चौदह नवंबर नवंबर को क्या मनाते हैं? बाल दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं। किसका जन्मदिन पर? बिल्कुल आपको पता हो, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू यानी चाचा नेहरू के नाम पे हम लोग जो है चौदह नवंबर को जो है क्या बाल मतलब क्या बाल दिवस मनाते हैं। तो इसका आंसर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिएगा, राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, तो जल्दी से बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे। देखिए राजेंद्र प्रसाद यानी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो प्रथम राष्ट्रपति थे, ये जो थे यानी कहाँ इसका जन्म हुआ था? यानी जेरादेही मतलब इसका जन्म हुआ था। तो इसका आंसर आप लोग का सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिएगा क्या कहलाता है, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को क्या कहा जाता है? चलिए जल्दी बताइए, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को क्या कहा जाता है? रॉलेट एक्ट कहा जाता है, मॉलविंटो सुधार एक्ट कहा जाता है, मॉन्टिग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट कहा जाता है। तो बिल्कुल उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को मॉन्टिग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट कहा जाता है। इसका आंसर आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएंगे। थर्टी टू देखिएगा, महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया पहला जन आंदोलन कौन सा था? तो बिल्कुल आपको बताए थे कि उन्नीस सौ सत्रह में जो है इसका पहला जन आंदोलन था, जो उन्नीस सौ सत्रह से यानी चंपारण सत्याग्रह हुआ था, जिसको नील आंदोलन भी कहा जाता है। ठीक है, ये भी आप लोग को याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्टी थ्री देखिएगा, सलीम चिश्ती का दरगाह जो है कहाँ पे अवस्थित है? जैसे कि आप लोगों को पता होगा चिश्ती चिश्ती सिलसिला के संस्थापक कौन थे, यानी मतलब चिश्ती सिलसिला के संस्थापक ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे। लेकिन यहाँ आपसे क्या पूछा है, सलीम चिश्ती का, तो सलीम चिश्ती का आगरा में है, ये तो बिल्कुल पता है, लेकिन ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का कहाँ पे है? तो अजमेर में। ठीक है, क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे थर्टी फोर, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना यानी किसने किया था? देखिए कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना आप लोग को डेफिनेटली पता होगा, यानी जो है विलियम जॉनसन के द्वारा किया गया था, और ये कब किया गया था ये भी आप लोगों को कमेंट करके जल्दी बताइए। चलिए क्वेश्चन थर्टी फाइव, आपके स्क्रीन पे आ गया, क्या कहलाता है कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना यानी कब हुआ था। देखिए इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना आप लोगों को डेफिनेटली पता होगा सोलह सौ ईस्वी को हुआ था, तो इसका आंसर आप लोगों का सोलह सौ यानी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिएगा, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना यानी कब हुआ था। देखिए कलकत्ता में जो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना आप लोग को पता होगा सत्रह सौ तिहत्तर को हुआ था, लेकिन यहाँ आपको ऑप्शन में दिया हुआ नहीं है, तो इसका आंसर आपका इनमें से कोई नहीं, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए आप लोग सभी बच्चों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि आपके दोस्त लोग भी जो है जुड़ पाएंगे। थर्टी सेवन देखिएगा, प्लासी का युद्ध यानी कब हुआ था, तो मेरे दोस्त आप लोगों को बताना प्लासी का युद्ध जो है ये कब हुए थे, यानी सब पंद्रह पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था, सत्रह सौ सत्तावन में, सत्रह सौ यानी सोलह सौ छप्पन में हुआ था, सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। तो प्लासी का युद्ध आप लोगों को पता होगा सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, ये आपका आंसर बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। थर्टी एट देखिएगा, पुर्तगाली ने गोवा से गोवा में किस वर्ष यानी अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था, तो पहला आपका यानी पंद्रह सौ दस, सोलह सौ पांच, सोलह सौ उनचालीस या आपका सोलह सौ तिहत्तर। तो देखिए यहाँ आपका पुर्तगाली ने जो गोवा पर यानी किस वर्ष अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया गया था, तो वो आप लोगों को पता होगा अधिकार जो किया था यानी गोवा पर आकर के पंद्रह सौ दस में किया था। तो इसका आंसर आप लोगों का पंद्रह सौ दस राइट आंसर हो जाएंगे। थर्टी नाइन देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन क्या कहलाता है कि लॉर्ड लॉर्ड वेलेस्ली भारत के गवर्नर जनरल यानी बनकर कब आए थे, सत्रह सौ तिहत्तर में आया था, सत्रह सौ अठहत्तर में आया था, सत्रह सौ पचासी में, सत्रह सौ अंठानवे में। तो ये जो लॉर्ड वेलेस्ली जो आए थे ये सत्रह सौ अंठानवे को आया था, तो बिल्कुल आपका समय समाप्त होता है, सत्रह सौ अंठानवे राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिएगा, लॉटरी कमेटी का गठन यानी कब किया गया था। लॉटरी कमेटी की गठन जो आपका यानी बिल्कुल पता होना चाहिए अठारह सौ दस में, अठारह सौ सत्रह में, अठारह सौ पच्चीस में, अठारह सौ अट्ठाईस में। तो बिल्कुल आपका समय समाप्त होता है, इसका आंसर आपका अठारह सौ सत्रह में यानी इसका आंसर आप लोग का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, महात्मा गांधी का जन्म यानी कब हुआ था, तो मेरे डियर स्टूडेंट आप लोग को बताना है महात्मा गांधी का जन्म जो है दो अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर को हुआ था। ये बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का कहाँ पे हुआ था, यानी पोरबंदर, पोरबंदर गुजरात में हुआ था, दो अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर को हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध यानी किस वर्ष यानी प्रारंभ हुआ था, तो बताइए द्वितीय विश्व युद्ध यानी कब हुआ था आरंभ, ये आप लोगों को बताना है। उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ उनचालीस में, उन्नीस सौ बयालीस में, उन्नीस सौ पैंतालीस में। देखिए द्वितीय विश्व युद्ध जो है ये आरंभ जो हुआ था ये उन्नीस सौ उनचालीस को हुआ था, लेकिन ये चला था कब, यानी उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला था, उन्नीस सौ पैंतालीस में जाकर के पूरी तरह से समाप्त हो गया था। तो इसका आंसर आपको आरंभ की बात पूछा जा रहा है, प्रारंभ की, तो ये उन्नीस सौ उनचालीस से यानी प्रारंभ हुआ था। क्वेश्चन देखिएगा फोर्टी थ्री, कांग्रेस की स्थापना यानी कब हुआ था। मेरे दोस्त आप लोगों को जैसे कांग्रेस की बात आ जाता है तो सभी पार्टी का आप लोगों को याद रखना है। जैसे कि आपको बताया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी का स्थापना अठारह सौ पचासी में, तो ये तो आप लोगों को बिल्कुल पता होगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का पता है, बीजेपी का, यानी इसका स्थापना उन्नीस सौ अस्सी को हुआ था। और एक और पार्टी है मतलब जनता पार्टी, एक क्या है जनता पार्टी, जिसका स्थापना उन्नीस सौ सत्रह को हुआ था, सतहत्तर को हुआ है, कब हुआ है उन्नीस सौ सतहत्तर को हुआ है। और एक है मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग का स्थापना उन्नीस सौ छह को हुआ है। तो ये सारे पार्टी का आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से आपका एक सवाल तो हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। फोर्टी फोर देखिएगा, महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब वापस लौटे थे, ठीक है, तो महात्मा गांधी ने जब दक्षिण अफ्रीका से वापस आया था, ये कब आया था, तो बिल्कुल आप लोगों को पता है, ये गया था कब, यानी अठारह सौ तिरानवे को गया था और वापस उन्नीस सौ पंद्रह को आया था। तो यहाँ आपका उन्नीस सौ पंद्रह यानी दिया हुआ है, तो बिल्कुल इसका आंसर आपका उन्नीस सौ पंद्रह राइट आंसर हो जाएंगे। महात्मा गांधी ने पहला सत्याग्रह कब और कहाँ से आरंभ किया था, तो बिल्कुल आपको बताया चंपारण से शुरू किया था, नील की खेती से, ठीक है। तो और ये जो है उन्नीस सौ सत्रह में स्टार्ट हुआ था, तो इसका आंसर आपका ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे फोर्टी सिक्स, करो या मरो का नारा यानी किसने दिया था, जल्दी बताइए, करो या मरो का नारा किसने दिया था। गांधी जी ने दिया था, बाल गंगाधर तिलक ने, गोपाल कृष्ण गोखले ने, आपका यानी सुभाष चंद्र बोस ने। तो देखिए करो या मारो का नारा जो है महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था, तो इसका आंसर आपका महात्मा गांधी राइट आंसर हो जाएंगे। 47 देखिएगा, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? चलिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, I hope इसका आंसर आप लोगों को सो डेफिनेटली पता होना चाहिए, ठीक है। फिरोज शाह होगा, लाला लाजपत राय, आपका गोपाल कृष्ण गोखले, आपका हेनरी। तो देखिए महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु जो थे यानी गोपाल कृष्ण गोखले थे, तो इसका समय समाप्त होता है, इसका आंसर आपका गोपाल कृष्ण गोखले राइट आंसर हो जाएंगे। 48 महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया था? फिर से आपको बताया कि चंपारण। देखिए एक क्वेश्चन को आपको किस तरह का घुमा के पूछा है ताकि आप जो है कंफ्यूज हो जाएं, तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे यानी चंपारण बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। और कब स्टार्ट हुआ था? 1917 में। 49 देखिएगा आपके स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से यानी कौन सा एक आंदोलन दांडी से मार्च से शुरू हुआ था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दांडी से जो शुरू हुआ था ये 1930 को शुरू हुआ था, जिसको हम लोग सविनय आग आंदोलन बोलेंगे, ठीक है। तो इसका समय समाप्त होता है, इसका आंसर आपका भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 50 देखिएगा, असहयोग आंदोलन यानी कब आरंभ हुआ था ये बताना है। 1916 को हुआ था, 1922 को, 1920 को या 1930 को? तो बिल्कुल आपका समय समाप्त होता है। असहयोग आंदोलन जो हुआ था यानी विदेशी चीजों का यानी क्या इसमें बहिष्कार किया जाता था, और ये 1920 को यानी आरंभ हुआ था। कब हुआ था? 1920 को। देखिएगा 51 अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित किया गया था? तो अंग्रेजों के द्वारा अपनी पहली फैक्ट्री जो स्थापित किया गया था वो सूरत में किया था। कहाँ पे किया था? बिल्कुल आप लोग को बताना, सूरत में किया था। इसका आंसर आप लोग का सूरत राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 52 देखिएगा, प्लासी का युद्ध यानी कब हुआ था? प्लासी का युद्ध के बारे में आप लोगों को कई बार क्लास में हम बताए थे कि प्लासी का युद्ध जो है यानी सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। कब हुआ था? बिल्कुल सत्रह सौ सत्तावन राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे 53 देखिएगा, अंग्रेज, अंग्रेज फैक्ट्री का अर्थ यानी क्या होता है? यानी अंग्रेज फैक्ट्री का जो अर्थ होगा यानी क्या होगा? कारखाना होगा, गोदाम होगा, बाजार होगा, आवाज होगा। तो देखिए आपको यानी अंग्रेजी फैक्ट्री का जो नाम होगा बिल्कुल आपका यानी गोदाम राइट आंसर हो जाएंगे। गोदाम जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल आप सब बच्चों का आंसर गोदाम राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 54, फ्रांसिस बुकानन यानी कौन था? सैनिक था, गायक था, या आगे देखेंगे अभियंता था, या आपका यानी सर्वेक्षक था। तो बिल्कुल आप लोगों को पता होगा फ्रांसिस बुकानन यानी कौन थे, तो ये एकदम बिल्कुल सर्वेक्षक थे। कौन थे ये? बिल्कुल सर्वेक्षक राइट आंसर हो जाएंगे। इसका आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 55, यानी किसी राज्य को यानी कुप्रशासन के आधार पर यानी अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाया गया था, यानी किस राज्य को यानी कुप्रशासन के आधार पर अंग्रेज मतलब अंग्रेजी साम्राज्य से मिलाया था, तो वो जो था यानी कौन था? अवध था। कौन था यानी अवध। और अवध से अठारह सौ सत्तावन का क्रांति का नेतृत्व कौन किया था? तो बिल्कुल आप लोगों को पता होगा बेगम हजरत महल ने किया था, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इसका आंसर आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 56, स्वेज नहर व्यापार के लिए यानी कब खुल गया? स्वेज नहर जो है व्यापार के लिए यानी कब खुल गया था, ये आप लोगों को बतानी है। तेजी से बताइए, इसका आंसर आप लोगों को पता होगा अठारह सौ उनसत्तर को यानी खुला था। कब खुला था? अठारह सौ उनसत्तर को। तो बिल्कुल इसका आंसर अठारह सौ उनसत्तर राइट आंसर हो जाएंगे। 57 देखिएगा, असहयोग आंदोलन यानी कब शुरू हुआ था? मेरे दोस्त आप लोगों को पता होगा असहयोग आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व में चलाया गया था और ये 1920 में यानी चलाया था, ठीक है। तो इसका आंसर आपका 1920 राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 58 देखिएगा, खलीफा कौन होते हैं? देखिए खलीफा जो होते थे यानी कौन होते थे? तो मुस्लिम धर्म गुरु होते थे, ठीक है। इसका आंसर आप लोगों का राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे होगा, क्या होगा बताइए। 59 देखिएगा, पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? देखिए जल्दी बताइएगा, ये पूना समझौता जो था यानी कब हुआ था? तो बिल्कुल आपको पता होगा 1932 को जो है पूना समझौता हुआ था। इसका आंसर आप लोग का ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। और 1932 को ही जब तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था, प्रथम 1930 द्वितीय उन्नीस सौ इकतीस, तृतीय जो है उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, आधुनिक भारत के निर्माता किसे कहा जाता है? देखिए आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में हम लोग क्या जानते हैं, राम मोहन राय को जानते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आपका राम मोहन राय बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। सिक्सटी वन देखिएगा, दिल्ली से दौलताबाद के शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित किया था, तो बिल्कुल आपको पता होगा मोहम्मद बिन तुगलक, यानी इसका आंसर आपका मोहम्मद बिन तुगलक होगा या अलाउद्दीन खिलजी होगा या आपका यानी बलबन होगा। तो बताइए इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे? तो बिल्कुल आप लोगों को डेफिनेटली पता होना चाहिए इसका आंसर आप लोगों का क्या हो जाएंगे, मोहम्मद बिन तुगलक यानी राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण लिखा था, किसमें लिखा है? तो बिल्कुल आप लोगों को पता होगा इब्न बतूता जो अपना यात्रा का विवरण लिखा है वो फारसी भाषा में लिखा है। किसमें लिखा है? फारसी में लिखा है, तो इसका आंसर आपका फारसी राइट आंसर हो जाएंगे। सिक्सटी थ्री देखिएगा आपके स्क्रीन पे, हम्पी नगर के साम्राज्य से संबंधित था। तो हम्पी नगर पहले देखिए, हम्पी जो पहले जो जानते थे यानी विजयनगर के नाम से थे, लेकिन बाद में उसका जो ध्वंस हो गया था तब उसको हम्पी के नाम से जाना गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखिएगा, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना यानी कब हुआ था? तो देखिए विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस को हुआ था। कब हुआ था? यानी तेरह सौ छत्तीस को हुआ था, ये तो आप लोगों को बिल्कुल पता होगा। और एक चीज आपको बता दें कि यानी जो है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का के द्वारा यानी किया गया था, ये भी आप लोगों को पता होगा। तो इसका आंसर आपका सी राइट आंसर हो जाएंगे तेरह सौ छत्तीस। क्वेश्चन देखेगा सिक्सटी फाइव, विजयनगर के शासक अपने आप को क्या कहते थे? विजयनगर के शासक अपने आप को क्या कहते थे? बिल्कुल आपको पता होगा, अपने आप को जो है राय कहते थे। क्या कहते थे? राय, यानी ऑप्शन आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स देखिएगा, ऐनक बड़ी कितने भागों में व्यक्त है? तो देखिए ऐनक बड़ी कितने भागों में, दो भागों में, तीन भागों में, चार भागों में, पांच भागों में। कमेंट करके बताइए कितने भागों में व्यक्त है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखिए, किस यानी प्रशासकीय सुधार के लिए यानी शेरशाह खासतौर पर यानी जाना जाता है? तो बिल्कुल आप लोगों को पता है भूमि सुधार के लिए वो जाने जाते हैं, तो इसका आंसर आपका भूमि सुधार राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा सिक्सटी एट आपके स्क्रीन पे, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? जैसे कि आप लोगों को पता होगा सर्वप्रथम जो है यानी इसका सेवन जो किया था सर्वप्रथम यह अकबर के द्वारा किया गया था, लेकिन उस पर प्रतिबंध जो उसका पुत्र यानी जहांगीर ने लगा दिया था। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, दीवान अशरफ का अर्थ क्या होता है? बताइए दीवान अशरफ का अर्थ जो होता है यानी क्या होता है? तो बिल्कुल आपको पता है राजस्व विभाग का अध्यक्ष होता है। कौन होता है? राजस्व विभाग का अध्यक्ष होता है, तो इसका आंसर आपका डी राइट आंसर हो जाएंगे। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन, दीन इलाही संबंधित यानी किससे है? तो बताइए दीन इलाही जो संबंधित होगा यानी किससे होगा? तो ये दीन इलाही अकबर के द्वारा यानी चलाया गया था और ये पंद्रह सौ इक्यासी से लेकर पंद्रह सौ बिरासी के, तो ये तो आप लोगों को बिल्कुल डेफिनेटली यानी पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, ठीक है, पाकिस्तान का प्रथम यानी प्रधानमंत्री कौन थे? तो पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री लियाकत अली था, ये तो आप लोगों को पता होगा। और पाकिस्तान शब्द यानी किसने दिया था? तो ये आप लोगों को बिल्कुल पता होगा, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी थे चौधरी रहमत अली था, तो ये भी आप लोगों को पता होगा। क्वेश्चन देखिएगा सेवेंटी टू, दिल्ली चलो का नारा यानी किसने दिया था? ये क्वेश्चन बहुत बार अब तक यानी रिपीटेड है, तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जो है कि यानी दिल्ली चलो का नारा दिया था। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, पाकिस्तान शब्द किसने दिया था? तो अभी जस्ट बताया आपको चौधरी रहमत अली जो है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी थे, यही जो है क्या दिया था यानी पाकिस्तान शब्द का यानी जन्मदाता इसको कहा जाता है। क्वेश्चन देखिएगा सेवेंटी फोर।
उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के, भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो यानी आपको क्लेमेंट एटली इसका राइट आंसर हो जाएंगे, बिल्कुल इसका आंसर आपका यानी परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा, किस वायसराय ने कहा कि ब्रिटिश सरकार जून 1948 तक भारत छोड़ देगी? ये किसने कहा था? तो एटली ने कहा था। किसने कहा था? एकदम बिल्कुल एटली ने। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर 76, डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी रचना है? देखिए डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू है। कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 77 देखिएगा, भारत का राष्ट्रीय गान यानी कौन सा है? तो देखिए भारत का राष्ट्रीय गान आप लोगों को पता होगा जनगण मन अधिनायक जो है भारत का राष्ट्रीय गान है, तो इसका आंसर आपका जनगण मन अधिनायक जो है भारत का राष्ट्रीय गान है। क्वेश्चन देखिएगा आपके स्क्रीन पे 78 है, माई एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ किसका यानी आत्मकथा है? माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ यानी किसका यानी किसका यानी आत्मकथा है? तो बिल्कुल ये महात्मा गांधी का है, तो इसका आंसर आपका महात्मा गांधी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखिएगा 79, कैबिनेट मिशन का सदस्य थे यानी कौन थे यानी कैबिनेट मिशन के सदस्य आप लोगों को बताइएगा। देखिए कैबिनेट मिशन के सदस्य जो थे यानी सर स्टैफोर्ड क्रिप्स भी थे, यानी इसका आंसर आप लोगों का बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएंगे। 70 मतलब 80 देखिएगा, हिंदू महासभा की स्थापना कब हुआ था? तो जल्दी बताइए हिंदू महासभा की स्थापना यानी कब हुआ था? तो मेरे डियर स्टूडेंट आप लोगों को पता होगा 1915 को जो है हिंदू महासभा की स्थापना हुआ था, तो इसका आंसर आपका 1915 राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 81 देखिएगा, अर्जुन यानी किसके शिष्य थे? देखिए अर्जुन जो थे यानी किनके शिष्य थे? ये द्रोणाचार्य के शिष्य थे, तो इसका आंसर आप लोगों का द्रोणाचार्य यानी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे 82, निम्न में से यानी किस संत ने यानी गीता टीका यानी गीता पर टीका मराठी में लिखा है? तो वो जो है लिखा गया था यानी मानेश्वर के द्वारा, तो इसका आंसर आपका मानेश्वर राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्षेत्रीय शब्द का साहित्यिक अर्थ क्या होता है? तो बताइए रक्षक होता है। क्या होता है इसका अर्थ? रक्षक यानी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 80 देखिएगा, अंबा अंबालिका किसकी पत्नी थी? तो देखिए अंबा अंबालिका जो थी यानी विचित्र वीर्य का यानी पत्नी था, तो इसका आंसर आपका विचित्र वीर्य राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 85 यानी घटोत्कच यानी किसका पुत्र था? तो ये जो थे यानी भीम का पुत्र था। किसका पुत्र था? यानी भीम का थे। नेक्स्ट क्वेश्चन के चलते हैं क्वेश्चन नंबर 86, गौतम बुद्ध का जन्म यानी कहाँ हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म के बारे में आप लोग को बताना है। गौतम बुद्ध का जन्म जो है कहाँ हुआ था? तो ये कपिलवस्तु के लुम्बिनी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? यानी कपिलवस्तु के लुम्बिनी में। इसका आंसर आप लोग का ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 87, महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा था? देखिए महावीर ने जो है पार्श्वनाथ के सिद्धांत में क्या जोड़ा था? तो वो बिल्कुल ब्रह्मचार्य जोड़ा था, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। ये आपका बी मान लीजिए और ये आपका सी हो जाएंगे, ठीक है। तो ब्रह्मचार्य यानी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए 88 देखिएगा, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध यानी किस धर्म से था? तो श्वेतांबर एवं दिगंबर का, दिगंबर का जो संबंध था वो जैन धर्म से था। किससे था? यानी जैन धर्म से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते क्वेश्चन नंबर 89, आर्यों की सभ्यता किस नाम से जानी जाती है? देखिए आर्यों की सभ्यता जो है किस नाम से जानी जाती है? तो बिल्कुल आपको पता होगा वैदिक सभ्यता के नाम से जानी जाती है। कौन सी सभ्यता से? वैदिक सभ्यता। तो इसका आंसर आपका वैदिक सभ्यता राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 90 नंबर क्वेश्चन, आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था? देखिए आर्यों का सबसे प्रमुख पशु आप लोगों को पता होगा गाय होगा। कौन सा होगा? यानी गाय। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 91, नूरजहां का असली नाम क्या था? देखिए नूरजहां का असली नाम मेहरून निशा बेगम था। क्या नाम था?
मेहरुन निशा बेगम, इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे। 92 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, ऐनक बड़ी के लेखक कौन होगा? तो बिल्कुल ऐनक बड़ी के लेखक अबुल फजल होगा, बिल्कुल इसका आंसर आपका अबुल फजल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 93 देखिएगा, कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया था? तो देखिए कुतुब मीनार का निर्माण जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने आरंभ किया था, इसका आंसर आपका कुतुबुद्दीन ऐबक राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 94, अकबरनामा कितने खंडों में विभक्त है? तो अकबरनामा जो है यानी 5 खंडों में विभक्त है और आईन अकबरी कितना में है ये आप लोगों को कमेंट करके बताना, क्योंकि ये सवाल आपसे हम पूछे हैं। 95 देखिएगा, आईन अकबरी मूलतः किस भाषा में लिखी गई है? तो यह आईन अकबरी जो है मतलब मूलतः यानी फारसी भाषा में लिखी गई है, तो इसका आंसर आप लोग का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। 96 देखिएगा, मुगल सम्राट अकबर का यानी राज्याभिषेक यानी कब हुआ था? तो अकबर जो गद्दी पर बैठा था वो 1556 पर बैठा था और इसका राज्य अभिषेक जो है 1556 पर हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 97 देखिएगा, अकबर ने अपना मकबरा कहाँ बनाया था? तो अकबर के द्वारा यानी सिकंदराबाद में अपना मकबरा बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 98, अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? देखिए जल्दी बताइए अकबर का जन्म कहाँ हुआ था, चलिए जल्दी से बताइए। देखिए अमरकोट में हुआ था, कहाँ पे हुआ था? अमरकोट, इसका आंसर आपका परफेक्ट होगा। 99 देखिएगा, किस मुगल शासक ने सती प्रथा पर यानी प्रतिबंध लगाया था? तो देखिए सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाला जो कौन था, तो बिल्कुल आपको पता होगा अकबर है। क्या है? यानी अकबर लगाया था यानी सती प्रथा पर यानी पंद्रह सौ चौसठ में लगभग। 100 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, लास्ट और अंतिम क्वेश्चन इस मॉडल सेट का, जजिया समाप्त यानी किस मुगल शासक ने किया था? तो बिल्कुल यह अकबर के द्वारा जो है जजिया कर यानी समाप्त कर दिया था, जिसे जो टैक्स वसूला जाता था वो टैक्स जो है ये समाप्त कर दिया जाता था, इसलिए जो है यह विश्व प्रसिद्ध जो है शासक के रूप में यानी जाना जाता है। कौन? अकबर।